हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों, आज का टॉपिक है महाकाव्य और खंडकाव्य में अंतर। दोस्तों, सभी क्लास के लिए महत्वपूर्ण है, आप चाहे नाइन्थ में हो, चाहे टेंथ में या इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, दोस्तों सबको इसकी तैयारी कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहला अंतर क्या है, छोटा सा वीडियो रहेगा दोस्तों, लेकिन पूरा देख लीजिएगा और लाइक करिएगा अच्छा लगे तो। तो पहला अंतर दोस्तों, महाकाव्य का कलेवर विस्तृत होता है, मतलब दोस्तों जो महाकाव्य होता है उसका विस्तृत वर्णन होता है, जबकि दोस्तों खंड काव्य का कलेवर सीमित होता है, मतलब इसकी जो सीमा होती है छोटी होती है। दूसरा दोस्तों, महाकाव्य में समस्त जीवन का अंकन होता है, मतलब किसी भी व्यक्ति के बारे में जीवन की घटनाएं बताई जा रही है तो उसके समस्त जीवन का क्या होता है दोस्तों, वर्णन होता है। जबकि दोस्तों खंड काव्य में जीवन के किसी एक खंड का चित्रण होता है, केवल किसी एक पार्ट का, है ना। जैसे आपके दैनिक जीवन का यदि वर्णन किया जाए तो किसी एक खंड का ले लेंगे दोस्तों तो वो कहलाएगा खंड काव्य। शब्द है दोस्तों खंड मतलब भाग। तीसरा दोस्तों, महाकाव्य अनेक सर्गों में विभक्त होते हैं, मतलब कई सारे सर्ग होते हैं दोस्तों, जबकि खंड काव्य में एक ही सर्ग होता है, ठीक है। तो साधारण है दोस्तों, बहुत इजी है। अगला दोस्तों, महाकाव्य में अनेक छंद प्रयुक्त होते हैं, महाकाव्य में अनेक छंद मतलब कई छंद होते हैं, ठीक है। और खंड काव्य में दोस्तों केवल एक छंद की छटा विद्यमान होती है। छटा मतलब दोस्तों घटना, है ना, एक छंद होता है उसमें। छटा का मतलब होता है दोस्तों भाग, सॉरी, ठीक है। महाकाव्य का नायक धीरोत्तर, उदार एवं महान होता है, मतलब दोस्तों जो महाकाव्य की कहानी होती है उसमें दोस्तों जो नायक होता है, जो उस पर मतलब मेन उसके आधार पर वो कथा होता है, तो दोस्तों वो कैसा होता है, उदार और महान होता है। जबकि दोस्तों खंड काव्य के लिए आवश्यक नहीं है, खंड काव्य के लिए आवश्यक नहीं है। अगला दोस्तों, महाकाव्य में समस्त युगीन जीवन प्रतिबिंबित होता है, है ना, जबकि दोस्तों खंड काव्य में युग जीवन का एकाधिक रूप प्रस्तुत किया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों छोटा यार दो मिनट का वीडियो, लेकिन आप लोगों के लिए काफी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप लोग इसे जरूर बिल्कुल नोट कर लेना दोस्तों। आता ही आता है, ध्यान रखिएगा, चार नंबर में और कभी कभी तीन नंबर में पूछा जाता है। स्क्रीनशॉट ले लो और आप लोग लिख लो, किसी भी क्लास में हो दोस्तों, सबके लिए यार सब लोग तैयारी कर लो इसकी, ठीक है। चलिए चलते हैं दोस्तों, इसी प्रकार वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर और बेल आइकन भी प्रेस कर लेना, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलते हैं दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।